हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video me ham yono sbi ka upi id delete या फिर deregister करना सीखेंगे। तो गाइज अगर आप yono sbi में upi id बना लिए हैं और upi id बनाने के बाद अगर आप किसी रीजन से उस upi id को deregister करना चाहते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे करेंगे, यही आज के इस video में हम जानेंगे। तो गाइस yono sbi में upi id को डिलीट या फिर deregister करने के लिए सबसे पहले आपको yono sbi का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। yono sbi का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन। तो गाइज यहाँ पर आपको लॉगिन में क्लिक कर लेना है। लॉगिन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आप एम पिन के थ्रू इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। और गाइज अगर आपको एम पिन याद नहीं है तो यहाँ पर आप यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू भी इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम एम पिन के थ्रू इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो लेते हैं। yono sbi application में लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है योनो पे। तो यहाँ पर आपको योनो पे में क्लिक कर देना है। योनो पे में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है भीम यूपीआई। तो गाइज yono sbi से अपना upi id को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको भीम यूपीआई में क्लिक कर देना है। भीम यूपीआई में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है मैनेज। तो गाइज यहाँ पर आपको मैनेज में क्लिक कर देना है। जैसे आप मैनेज में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना upi id दिखाई पड़ेंगे और यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है व्यू ऑल upi id। तो गाइज यहाँ पर आपको व्यू ऑल upi id में क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज आपके yono sbi में जितना भी upi id बना हुआ है वह सारा upi id यहाँ पर आपको शो होंगे। तो गाइज मेरे yono sbi में सिर्फ एक ही upi id बना हुआ है, इसलिए मेरा यहाँ पर सिर्फ एक ही upi id show हो रहा है। अगर आपके yono sbi में एक, दो या फिर तीन या फिर इससे भी ज़्यादा upi id बना हुआ है तो यहाँ पर आपको सारे upi id दिखाई पड़ेंगे। तो गाइज अगर आप इस upi id को deregister करना चाहते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हैं, इसके लिए यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है deregister का। तो गाइज यहाँ पर आपको deregister में क्लिक कर देना है।
जैसे आप डिरजिस्टर में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका कहा जा रहा है कि are you sure you want to deregister your UPI profile, यानी कि यहाँ पर आपका बताया जा रहा है क्या आप सुनिश्चित है कि आप अपने यूपीआई प्रोफाइल को डिरजिस्टर करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका नीचे है पोस्ट डिरजिस्ट्रेशन, यानी कि डिरजिस्ट्रेशन के बाद। तो यहाँ पर आपको जब आप यूपीआई आईडी को डिरजिस्टर कर देते हैं तो आपको क्या-क्या सुविधा नहीं मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आपका लिखा है कि fund transfer through UPI will not be available, यानी कि यूपीआई के ज़रिए जो YONO SBI में आप यूपीआई आईडी बनाए हुए हैं उस यूपीआई आईडी के ज़रिए आप फंड ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। उसके बाद नीचे आपका और एक ऑप्शन है same UPI ID will not be available for two years, यानी कि सेम यूपीआई आईडी आप दो साल तक के लिए उपलब्ध नहीं होगी। तो गाइज यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है कैंसिल और दूसरा ऑप्शन है कंफर्म। तो गाइज अगर आप यूपीआई आईडी को डिरजिस्टर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कंफर्म में क्लिक कर देना है। लेकिन गाइज आपको कंफर्म में क्लिक करने से पहले यहाँ पर आपको ये ठीक से पढ़ लेना है। तो गाइज इसे ठीक से समझने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है कंफर्म का। तो अगर आप यूपीआई आईडी को डिरजिस्टर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कंफर्म में क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंफर्म में क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपका जो YONO SBI में यूपीआई आईडी बना हुआ है वह डिरजिस्टर हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से YONO SBI का यूपीआई आईडी को डिरजिस्टर या फिर डिलीट कर सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।